एक्ससाइस 12.1 का थर्ड कोश्चन का स्ट्रेंट्स आँ जी पार्ट करते हैं आपको इसमें सीपी फाइंड करना है उक्के स्ट्रेंट्स तो देखें आपको एस्पी एस्पी दे रखा है स्ट्रेंट्स 676 एंड आपको लॉस पार्ट दे रखा है स्ट्रेंट्स 305 ओके तो स्ट्रेंट्स हमें सीपी फाइंड करना है लॉस की केस में स्ट्रेंट्स हम एस्पी में हम जो है लॉस को प्लस करते हैं ओके स्ट्रेंट्स SP plus में loss तो देखिए स्टुएंट्स जो आपका SP है वो है 676 plus में 305 6 और 5 स्टुएंट्स आपका हो जाएगा 11 7 और 0 7 और 1 8 carry 1 8 6 और 3 9 उके स्टुएंट्स तो आपका answer है 981 इतना जो है CP है कि स्टुएंट्स और उसके बाद हम करेंगे देख लिजिए स्टुएंट्स अब हम करेंगे F पार्ट देख लिजिए F में आपको स्टुएंट्स दे रखा है SP इसकल तो 379 379 और प्रॉफिट पार्ट आपको दे रखा है इस्टुएंट्स प्रॉफिट दे रखा है 63 रुपिज का कि सेलिंग है आपको इतने का प्रॉफिट हुआ है फाइदा हुआ है आपको इसी की तुरू आपको इनके हल्प से क्या फाइंड करना है प्रॉफिट होता है तो हम स्प माइनस प्रॉफिट करते हैं प्रॉफिट हमारा एक्स्ट्रा पार्ट होता है जितने में हमने खरीदा है उससे एक्स्ट्रा हमें जो है प्रॉफिट पार्ट मिलता है ठीक है तो प्रॉफिट हमारा एक्स्ट्रा है तो S भी हमें दे रखा 379 माइनस में 63 9 में से 3 जाएगा 6 7 में से 6 जाएगा 1 3 का 3 किस टुरिंट्स तो आपका अंसर है 316 आपका जो कहते हैं कॉस्ट प्राइस आया है 316 किस टुरिंट्स टुरिंट्स I hope आप सभी कई कोश्चन इसली समझाया है तो आप सभी इससे अपने नोटबुक में कर लेंगे इसली एक स्टुरिंट्स चलिए थैंक यू सो मच और फ्यू आप सभी को इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब एंड बैल आइकन को पोश्ट करना है